आप सुन रहे हैं the kite runner का भाग चार। वो तो बस एक हज़ारा था, नहीं था क्या? मैं उस रास्ते से होकर भागा जिस पर मैं आया था। वीरान पड़े बाज़ारों से होकर भागा। मैं एक गुमटी के पास झटका खा गया और तालाबंद हिलते हुए दरवाजे के सहारे झुक गया। मैं वहाँ हाफते हुए खड़ा रहा। मुझे पसीना आ रहा था। मैं चाह रहा था कि चीज़ें किसी दूसरे तरीके से हुई होती। करीब पंद्रह मिनट बाद मैंने कुछ आवाज़ें और कदमों की आहट सुनी। मैं गुमटी के पीछे दुबक गया और आसिफ और दोनों लड़कों को दौड़ते हुए देखा। वो खाली गली में भागते हुए हंस रहे थे। मैं जबरन वहाँ दस मिनट तक इंतज़ार करता रहा। इसके बाद मैं गड्ढों से भरे रास्ते से होकर लौटने लगा, जिसकी बगल से बर्फ़ से भरा नाला गुजरता था। मैंने पीली रोशनी में आँखें तिरछी करके हसन को तलाश लिया, जो धीरे धीरे मेरी तरफ आ रहा था। मैं उसे नाले के आखिर में बिना पत्तियों वाले सनोबर के पेड़ के पास मिला। उसके हाथों में नीली पतंग थी। यही पहली चीज़ थी जिसे मैंने देखा। और अब मैं झूठ नहीं बोल सकता और कहता हूँ कि मेरी आंखों ने उसके शरीर पर किसी ज़ख्म या कटे फटे की तलाश नहीं की। उसका चापन सामने से कीचड़ में लिथड़ गया था। उसकी शर्ट कॉलर के नीचे से फट गई थी। वो रुका। उसने अपने पैरों पर जोर दिया, मानो वो गिर पड़ने वाला हो। फिर उसने खुद को स्थिर किया और मुझे पतंग पकड़ा दी। कहाँ थे तुम? मैं तुम्हें खोजा, मैंने कहा। उन बातों को कहना पत्थर चबाने जैसा था। हसन ने आस्तीन से अपना चेहरा रगड़ा, नाक का बलगम और आंसू पहुँचे। मैंने उसके कुछ कहने का इंतज़ार किया, लेकिन हम वहाँ फीकी पड़ती रोशनी में बस खामोशी से खड़े रहे। मैं शुरुआती शाम की परछाइयों का शुक्रगुजार हूँ जो हसन के चेहरे पर पड़ रही थी और मुझे छुपा रही थी। मैं खुश था कि मुझे वापस उसकी निगाहों में नहीं पड़ना है। क्या उसे पता है कि मैं जानता हूँ? और अगर वो जानता है तो जब मैं उसकी आंखों में देखूँगा तो क्या पाऊँगा? इल्ज़ाम, नाराज़गी या प्यार? खुदा माफ़ करे, इसी का मुझे सबसे ज़्यादा डर था। मैं इसे नहीं देख सकता था। उसने कुछ कहना चाहा, लेकिन उसकी आवाज़ टूट गई। उसने अपना मुंह बंद किया, खोला और फिर से बंद किया। वो एक कदम पीछे हटा, अपना चेहरा पहुंचा। वो अकेला मौका था जब हसन और मैं अभी गली में जो कुछ हुआ था उस पर बात करने के नज़दीक पहुंच गए थे। मुझे लगा कि वो शायद फूट पड़े, लेकिन मुझे राहत मिली कि वो नहीं रोया। मैंने ऐसे जाहिर किया कि मैंने उसकी आवाज़ की टूटन नहीं सुनी है, जैसे मैंने ये जाहिर किया कि मैंने उसकी पैंट के पीछे पड़ा गहरा धब्बा नहीं देखा है, या वो छोटी बूंदें नहीं देखी हैं जो उसके पैरों के बीच से टपक रही हैं और बर्फ़ पर निशान छोड़ रही हैं। आगा साहब फिक्र करेंगे, उसने बस इतना ही कहा। वो मेरी ओर से घूम गया और बड़ी मुश्किल से चलने लगा।
ठीक वैसा ही हुआ जैसा मैंने सोचा था। मैंने धुएं से भरी स्टडी का दरवाज़ा खोला और उसमें दाखिल हुआ। बाबा और रहीम खान चाय पी रहे थे और रेडियो पर खबरें सुन रहे थे। उनके सर मुड़े हुए थे। फिर मेरे अब्बा के होठों पर मुस्कान खेल गई। उन्होंने बाहें फैला दी। मैंने पतंग नीचे रख दी और उनकी बालों से भरी मोटी बाहों की ओर बढ़ गया। मैंने अपना चेहरा उनके गर्म सीने में गड़ा दिया और रोने लगा। बाबा ने मुझे चिपटाए रखा। वो मुझे आगे पीछे हिला रहे थे। उनकी बाहों से, उनकी बाहों में मैंने वो सब भुला दिया जो हुआ था, और ये कितना अच्छा था। एक हफ्ते तक मैंने शायद ही हसन को देखा। जगने पर मुझे रसोई की टेबल पर टोस्ट किए हुए ब्रेड, तैयार चाय और एक उबला हुआ अंडा रखा मिलता था। कोठरी में बैंत की कुर्सी पर मेरे कपड़े रोज़ इस्त्री करके तह किए हुए छोड़ दिए जाते। हसन अमूमन वहीं इस्त्री करता था। इस्त्री करने से पहले वो नाश्ते की टेबल पर मेरे आने का इंतज़ार करता था। इस तरह हम बात कर सकते थे, गाते भी थे। स्त्री की फुफकारने की आवाज़ के साथ ट्यूलिप के खेतों के बारे में पुराने हज़ारा गीत। अब बस तय किए हुए कपड़े मेरा स्वागत करते हैं, वे और मेरा नाश्ता, जिसे मैं अब शायद ही ख़त्म कर पाता। एक लंबी खिंच गई सुबह जब मैं अपना उबला हुआ अंडा अपनी प्लेट के पास नचा रहा था तो अली कटी हुई लकड़ियों का एक गट्ठर उठाया आया। मैंने उससे पूछा कि हसन कहाँ है? वो सोने चला गया है, अली ने चूल्हे के पास झुकने से पहले कहा। उसने दरवाज़ा थोड़ा सा खोल दिया। क्या हसन आज खेलेगा? अली एक लट हाथ में लिए थोड़ा रुका। उसके चेहरे पर परेशानी का भाव आया। अब वो बस सोना चाहता है। मैंने इसे देखा है। अपना रोज़ का काम कर लेने के बाद वो बस अपने कंबल में दुबकना चाहता है। क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? अगर तुम्हें पूछना है तो पूछ लो। पतंग के मुकाबले के बाद वो थोड़ा खून में सना हुआ घर लौटा था। उसकी कमीज़ भी फटी हुई थी। मैंने उससे पूछा कि क्या हुआ, तो उसने कुछ कहा नहीं कि पतंग को लेकर उसकी कुछ लड़कों से हाथापाई हो गई थी, बस यही बोला। मैंने कुछ नहीं कहा, पर प्लेट में अंडा नचाता रहा। क्या उसे कुछ हुआ है आमिर आगा? क्या ऐसा जो वो मुझे नहीं बता रहा है? मैंने कंधे झटके। मुझे कैसे पता चलेगा? आ, आ, आप मुझे बताएंगे ना इंशाअल्लाह। अगर कुछ ऐसा होगा तो आप मुझे बताएंगे। जैसा मैंने कहा, मुझे कैसे पता रहेगा कि उसके साथ क्या बुरा हुआ? मैंने थोड़ा गुस्से में कहा। हो सकता है वो बीमार हो। लोग हर समय बीमार पड़ते ही रहते हैं अली। अब मैं जमकर मर जाऊं या तुम आज स्टोव जलाने की सोच रहे हो?
उस रात मैंने बाबा से पूछा, क्या हम जुमे को जलालाबाद जा सकते हैं? वो अपनी डेस्क के पीछे अपनी डोलने वाली कुर्सी पर हिलते डुलते अखबार पढ़ रहे थे। उन्होंने उसे रख दिया, अपना पढ़ने का चश्मा उतारा। इसे मैं इतना नापसंद करता हूँ। बाबा उतने बूढ़े नहीं हैं, बिल्कुल भी नहीं, और उन्हें अभी ढेरों साल जीना है, तो क्या उन्हें ये नामुराद चश्मा पहनना पड़ता है? क्यों नहीं, उन्होंने कहा। अब मैं जो कहता था बाबा उसके लिए राजी हो जाते थे, केवल इसके लिए ही नहीं। दो रात ही पहले उन्होंने मुझसे पूछा था कि क्या मैं सिनेमा आयराना में चार्ल्टन हस्टन की एलसिट देखना चाहूँगा। तुम हसन को जलालाबाद साथ में चलने के लिए कहना चाहते हो? बाबा इस मंसूबे को इस तरह बिगाड़ना क्यों चाहते हैं? वो मरीज़ है, मैंने कहा। वो बीमार है। सच में? क्या हुआ उसे? बाबा ने कुर्सी पर डोलना बंद कर दिया। मैंने कंधे झटके और फायर प्लेस के पास सोफे पर धंस गया। उसे ठंड लग गई या ऐसा ही कुछ। अली ने कहा वो उसकी वजह से सो रहा है। मैंने कुछ दिनों से हसन को बहुत देखा नहीं है, बाबा ने कहा। तो क्या बस उसे ठंड लगी है? जिस तरह उनकी बाहों पर बल पड़ रहे थे, मैं उनसे नफरत करने से खुद को नहीं रोक सका। बस ठंड? तो क्या हम जुमे को जा रहे हैं बाबा? हाँ हाँ हाँ। बाबा डेस्क से दूर जाते हुए बोले, हसन के लिए अफसोस हो रहा है। मैंने सोचा कि अगर वो आता तो तुम्हें ज़्यादा मज़ा आता। अच्छा, हम दोनों भी मज़े उठा सकते हैं, मैंने कहा। बाबा मुस्कुराए, उन्होंने आंख मारी। गर्म कपड़े पहन लो, उन्होंने कहा। बस हम दोनों को ही होना था, जैसा मैंने चाहा था। लेकिन बुध की रात को बाबा ने दो दर्जन दूसरे लोगों को भी दावत दे दी। उन्होंने अपने चचेरे भाई हुमायूं को बुलाया और बताया कि वो जुमे को जलालाबाद आ रहे हैं। असल में हुमायूं बाबा के रिश्ते के भाई थे। उन्होंने फ्रांस में इंजीनियरिंग की पढ़ाई की थी और जलालाबाद में उनका घर था। उन्होंने कहा कि वो वहाँ सबको ले जाना चाहेंगे, अपने बच्चों को और अपनी दोनों बीवियों को। और जब उन्हें जाना ही था तो शायद उनकी चचेरी बहन और हेरात से आया उनका परिवार भी साथ जाना चाहे। और चूंकि वे काबुल में अपने चचेरे भाई नादिर के पास ठहरी हुई हैं, इसलिए उनका परिवार भी जाएगा। इसके बावजूद कि हुमायूं और नादिर में मनमुटाव चल रहा था, और अगर नादिर को दावत दी गई थी तो पक्के तौर पर उनके भाई फारूक को भी पूछना ज़रूरी था, वरना उन्हें दुख होता, और तब शायद वो अगले महीने अपनी बेटी की शादी पर उन्हें नहीं बुलाते। हम तीन गाड़ियों में भर गए। मैं, बाबा, रहीम खान, काका हुमायूं के साथ सवार हुई। बाबा ने छोटी उम्र में से ही मुझे दूसरे बड़े मर्दों को काका या चाचा और औरतों को खाला या चाची कहना सिखाया था। काका हुमायूं की दोनों बीवियां भी हमारे साथ सवार हुईं। चढ़े हुए चेहरे और हाथों में मस्से वाली पुरानी बीवी और आंखें बंद कर नचाने वाली इत्र की खुशबू में बसी हुई नई बीवी।
काका हुमायूं की जुड़वा बेटियां भी ऐसा ही करती थी। मैं पिछली कतार में बैठा था। मुझे गाड़ियों में बैठने से डर लगता था और मैं भौचक था। मैं सात साल की उन जुड़वा बहनों के बीच पिस रहा था, जो मेरी गोद से होकर एक दूसरे को मार रही थी। जलालाबाद की सड़क पहाड़ी से होकर गुजरने वाली दो घंटे लंबी है, जो एक खड़ी ढाल के गिर्द घूमते हुए जाती है और मेरा पेट हर तीखे मोड़ पर उछल जाता। गाड़ी में हर कोई ठेठ अफगानियों की तरह बात कर रहा था। मैंने उन जुड़वा बहनों में से एक से पूछा, क्या वो अपनी खिड़की वाली सीट से मेरी सीट बदल देंगी ताकि मैं गाड़ियों से अपने डर के मद्देनज़र थोड़ी ताज़ी हवा ले सकूं? उनका नाम फजीला और करीमा था और मैं कभी नहीं बता सकता था कि उनमें से किसका नाम क्या है। उसने अपनी जीभ बाहर निकाली और कहा, नहीं। मैंने उससे कहा कि ठीक है, लेकिन तब उसके नए कपड़ों पर उल्टी करने के लिए मैं जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता। एक मिनट बाद मैं खिड़की से बाहर झुका हुआ था। मैंने गड्ढों वाली सड़क को उठते और गिरते देखा, इसे अपनी पूंछ पहाड़ियों के चारों ओर घुमाते देखा और ढेर सारे मोटे लोगों से भरे रंग बिरंगे ट्रकों को पीछे छूटते देखा। मैंने अपनी आंखें बंद करने की कोशिश की, हवा को मेरे गालों पर थपकियां देने के लिए छोड़ दिया। मैंने अपना मुंह खोला और साफ हवा भीतर ली। मैं अब भी अच्छा महसूस नहीं कर रहा था। मेरी बगल में एक उंगली ने कोचा। ये फजीला या करीमा थी। आह, क्या है? मैंने कहा। मैं अभी हर एक को मुकाबले के बारे में बता रहा था, बाबा ने स्टीयरिंग के पीछे से कहा। काका हुमायूं और उनकी बीवियां बीच की सीटों से मेरी तरफ देखते हुए मुस्कुरा रहे थे। उस दिन आसमान में सौ पतंगें ज़रूर होंगी, बाबा ने कहा। ठीक है ना आमिर? आ, मेरा भी ऐसे ही अंदाज़ा है। एक सौ पतंगे हुमायूं जान, कोई शेख ही नहीं, और आखिर तक उड़ने वाली आमिर की थी। घर पर उसने आखिरी पतंग रखी है, खूबसूरत नीली पतंग। हसन और आमिर ने साथ में उसे लूटा। बधाई हो, काका हुमायूं ने कहा। मस्से वाली उनकी पहली बीवी ने ताली बजाई। वाह वाह आमिर जान, हमें तुम पर इतना नाज है, उन्होंने कहा। नौजवान बीवी भी उनसे जा मिली। इसके बाद वे सब तालियां बजाने और तारीफ में चिल्लाने लगे। वो मुझे बता रहे थे कि मैंने उनके लिए कितने गर्व का काम किया है। केवल बाबा के पास बैठे रहीम खान खामोश थे। वो मुझे अजीब तरह से देख रहे थे। प्लीज़ किनारे कर लो बाबा, मैंने कहा। क्या? मुझे वो ख़राब लग रहा है, मैं बुदबुदाया। मैं काका हुमायूं की बेटियों पर टिका हुआ सीट के पास झुका हुआ था। फजीला या करीमा के चेहरे बिगड़ गए। किनारे कर लो बाबा, उसका चेहरा पीला पड़ गया है काका, मैं नहीं चाहती वो मेरे नए कपड़ों पर उल्टी कर दे, उसने चीख कर कहा। बाबा ने किनारे करना शुरू किया, लेकिन मैं तब तक रुका रुक नहीं सका। कुछ मिनटों के बाद जब वो गाड़ी से निकलकर ताज़ी हवा ले रहे थे, मैं सड़क के किनारे एक पत्थर पर बैठा था।
बाबा काका हुमायूं के साथ सिगरेट पी रहे थे। काका फजीला या करीमा को चुप हो जाने को कह रहे थे। वो कह रहे थे कि जलालाबाद में नई ड्रेस खरीद देंगे। मैंने अपनी आंखें बंद कर ली और अपना चेहरा सूरज की ओर कर लिया। मेरी पलकों पर छोटी छोटी परछाइयाँ बनी, जैसे हाथों से दीवार पर परछाइयाँ बन रही हों। वे मुड़ी, एक दूसरे में मिली और उन्होंने एक अकेली तस्वीर बनाई। गली में ईंटों के ढेर पर उतार कर रखी हसन की मोटी सूती की पैंट। काका हुमायूं के जलालाबाद के सफ़ेद दो मंजिला मकान की बालकनी से बहुत बड़ी दीवारों से घिरा एक बागीचा दिखता था। उसमें सेब और तेंदू के पेड़ लगे थे। गर्मियों में उसमें बाढ़ रहती थी, जिसे माली जानवरों की शक्ल में बनाता। उसमें एक स्विमिंग पूल भी था, जिसमें पन्ने के रंग की टाइल्स लगी हुई थी। मैं पूल की कगार पर उसमें पाँव लटका कर बैठा। पूल खाली था और उसके पैंदे में गली हुई बर्फ़ की एक पतली परत थी। काका हुमायूं के बच्चे आंगन के दूसरी तरफ लुका छिपी खेल रहे थे। औरतें खाना बना रही थीं और मैं तले जा चुके प्याज की खुशबू सूंघ सकता था। मैं कुकर की फटफट, संगीत और हंसने की आवाज़ें सुन सकता था। बाबा रहीम खान, काका हुमायूं और काका नादिर बालकनी में बैठे सिगरेट पी रहे थे। काका हुमायूं ने बता रहे थे कि वो फ्रांस के अपनी तस्वीरें दिखाने के लिए साथ में प्रोजेक्टर लाए हैं। पेरिस से लौटे उन्हें दस साल हो चुके थे और वो अब भी वही बेकार तस्वीरें दिखाते रहते थे। मुझे इतना अटपटा नहीं लगना चाहिए था। बाबा और मैं आखिरकार अब दोस्त थे। हम कुछ दिन पहले चिड़ियाघर गए थे। हमने मरजान शेर देखा और जब कोई नहीं देख रहा था तो मैंने भालू को एक कंकड़ मारा। हम इसके बाद सिनेमा पार्क के पार दाद खुदा के कबाब हाउस गए थे। वहाँ हमने तंदूर से निकली ताज़ा नान के साथ भेड़ के कबाब खाए। बाबा ने हिंदुस्तान और रूस के अपने सफ़र की कहानियाँ सुनाई। उन लोगों की कहानियाँ जिनसे बाबा मिले। बम्बई के उस लंगड़े जोड़े की कहानी जिसकी शादी सैंतालीस साल पहले हुई थी और जिसने ग्यारह बच्चे पाले थे। बाबा के साथ इस तरह एक दिन गुजारना और उनकी कहानियाँ सुनना मज़ेदार होना चाहिए था। आखिरकार इतने सालों से मैंने जो चाहा था वो मैंने पा लिया था। फ़र्क ये था कि जब मैंने इसे हासिल कर लिया था तो मैं इस गंदे पूल की तरह खाली महसूस कर रहा था जिसमें मैंने अपने पाँव लटका रखे थे। बीवियों और बेटियों ने सूरज डूबने के साथ रात का खाना परोसा, चावल, कोफ्ता और चिकन कोरमा। हमने कमरे में दरी पर दस्तरखान बिछाकर रिवाज के मुताबिक खाना खाया। हम चार या पाँच के झुंड में एक ही प्लेट से हाथों से खा रहे थे। मुझे भूख नहीं थी, लेकिन किसी तरह बाबा, काका फारूक और काका हुमायूं के दो बेटों के साथ खाने के लिए मैं बैठ गया। बाबा खाने से पहले कुछ स्कॉच ले चुके थे और अब भी पतंगबाजी के मुकाबले के बारे में बढ़ चढ़ कर बोले जा रहे थे। कैसे मैं सबसे आखिर तक टिका रहा, कैसे मैं आखिरी पतंग लिए घर लौटा। उनकी ऊंची आवाज़ पूरे कमरे में फैली हुई थी। लोग तश्तरियों से अपना सर उठाते और बधाइयाँ देते। काका फारूक ने साफ हाथ से मेरी पीठ थपथपाई। मैंने अपनी आंखों में छुरी चुभते हुए महसूस किया।
बाद में जब खासी आधी रात गुजर गई तो बाबा और उनके भाइयों के बीच कुछ घंटों के पत्तों के दौर के बाद मर्द उसी कमरे में कतार में बिछी चटाइयों पर सोने के लिए लेट गए जहां हमने खाना खाया था। औरतें ऊपर गईं। एक घंटे बाद तक मैं सो नहीं सका। मैं करवटें बदलता रहा और अपने सोते हुए रिश्तेदारों की करहा, आहा और खराटों पर घूमता रहा। मैं उठ बैठा। चांदनी की एक पट्टी खिड़की से भीतर आ रही थी। मैंने हसन का रेप होते देखा। मैंने ये बात यूं ही कही। बाबा ने सोते हुए खंखारा। काका हुमायूं ने कराह भरी। मेरे भीतर कोई उम्मीद कर रहा था कि कोई जग जाए और मेरी बात सुन ले, ताकि मुझे उस झूठ के साथ और नहीं जीना पड़े। लेकिन कोई नहीं जगा। और बात की खामोशी में मैंने अपने नए अभिशाप को समझ लिया कि मुझे इसके साथ जीना था। मैंने हसन के सपने के बारे में सोचा। झील में तैरने वाले सपने के बारे में। कोई राक्षस नहीं है, उसने कहा था, बस पानी है। फ़र्क ये है कि इस मामले में वो गलत था। झील में एक शैतान था। उसने हसन को एड़ियों से पकड़ लिया, उसे अंधेरे पैंदे में खींच कर ले गया, और मैं था वो शैतान, मैं था वो राक्षस। उस रात से मैं अनिद्रा का रोगी बन गया। हसन से मैंने अगले हफ्ते के मध्य तक बात नहीं की। मैं दिन का खाना आधा अधूरा खाता और हसन खाना बनाता रहता। मैं ऊपर अपने कमरे में जा रहा था कि हसन ने मुझसे पूछा कि क्या मैं पहाड़ी पर चढ़ना चाहूँगा। मैंने कहा कि मैं थका हुआ हूँ। हसन भी थका हुआ लग रहा था। वो दुबला हो गया था। उसकी सूजी हुई आंखों के नीचे काली धानियाँ बन गई थी। लेकिन जब उसने दोबारा पूछा तो मैं हिचकते हुए राजी हो गया। हम पहाड़ी पर चढ़े। हमारे बूट बर्फीली कीचड़ में संग गए। हम में से किसी ने कुछ नहीं कहा। हम अपने अनार के पेड़ के नीचे बैठे। मुझे पता था कि मैंने एक गलती की थी। मुझे पहाड़ी पर नहीं आना चाहिए था। वो शब्द जो मैंने अली की रसोई के चाकू से गोंदे थे, काबुल के सुल्तान आमिर और हसन, मैं अब उन्हें देख नहीं सकता था। उसने मुझे शाहनामा पढ़कर सुनाने को कहा और मैंने उससे कहा कि मैंने अपना मन बदल दिया है। मैंने कहा कि मैं अभी बस अपने कमरे में लौटना चाहता हूँ। उसने दूर देखा और कंधे झटक लिए। हम उस रास्ते से नीचे उतरे जिससे हम ऊपर चढ़े थे, चुपचाप, और अपने जीवन में पहली बार मैं बसंत का इंतज़ार नहीं कर सका। 1975 की बाकी बची हुई सर्दियों की मेरी यादी यादें खासी धुंधली हैं। मुझे याद है कि जब बाबा घर पर होते तो मैं जायज़ तौर पर खुश होता था। हम साथ खाते, साथ फिल्म देखते, काका हुमायूं या काका फारूक के घर जाते। कभी कभी रहीम खान आ जाते और बाबा मुझे अपनी स्टडी में बैठने और अपने साथ चाय पीने देते। उन्होंने मुझसे अपनी कुछ कहानियाँ भी पढ़वा कर सुनी। ये अच्छा था और मुझे ये तक भरोसा था कि ये बना रहेगा। कम से कम पतंग के मुकाबले के कुछ महीनों तक बाबा और मैं खुद को एक मीठे वहम में डुबोए रहे।
हमने एक तरह एक दूसरे को इस तरह देखा जिस तरह हमने पहले कभी नहीं देखा था। हमने ये सोचते हुए खुद को धोखा दिया कि पतले कागज़, गोंद और बांस से बना एक खिलौना हमारे बीच की दरार को पाट देगा। लेकिन जब बाबा घर से बाहर होते तो मैं खुद को अपने कमरे में बंद कर लेता और बाबा बहुत बाहर रहते। मैंने हर एक दो दिन में एक किताब पढ़ी, कहानियाँ लिखी और घोड़ों के चित्र बनाना सीखा। मैं सुबह में हसन को रसोई में पैर घसीट कर चलते हुए, चांदी के बर्तनों को खनकते हुए और चाय की केतली की सीटी सुनता। मैं दरवाजे का बंद होना सुनता और केवल तभी मैं खाने के लिए नीचे जाता। मैंने कैलेंडर पर स्कूल खुलने की तारीख को घेर लिया था और उल्टी गिनती शुरू कर दी थी। मेरे त्रास को बढ़ाते हुए हसन हमारे बीच की चीज़ों को सुलगाता रहा। मुझे आखिरी बार की बात याद है। मैं कमरे में था और इवानो का संक्षिप्त फारसी अनुवाद पढ़ रहा था कि उसने मेरा दरवाज़ा खटखटाया। क्या है? मैं नान खरीदने नानबाई के पास जा रहा हूँ, उसने दूसरी तरफ से कहा। जानना चाहता हूँ कि अगर आप अगर आप मेरे साथ चलना चाहें। मुझे लगता है कि मैं बस पढ़ने जा रहा हूँ, मैंने अपनी कनपट्टी रगड़ते हुए कहा। थोड़े दिनों से हसन जब भी मेरे आसपास होता मेरा सर दुखने लगता। आज धूप निकली है, उसने कहा। हाँ तो मैं देख सकता हूँ, घूमने चलने में शायद मज़ा आए। तुम जाओ। मेरा मन था कि आप भी साथ चलेंगे, उसने कहा। वो रुका। कोई चीज़ दरवाजे पर थपथपाई, शायद अपनी ललाट। मैं नहीं जानता कि मैंने क्या कर दिया आमिर आगा। मैं चाहता हूँ कि आप मुझे बताएं। मैं नहीं जानता कि हम दोनों अब साथ क्यों नहीं खेलते। तुमने कुछ नहीं किया हसन, बस चले जाओ। आप मुझे बता सकते हैं, मैं ऐसा करना बंद कर दूंगा। मैंने गुनहगार की तरह अपना सर अपनी गोद में गड़ा लिया, अपनी कनपट्टियों को घुटनों से दबाया। मैं तुम्हें बता दूंगा मैं तुमसे क्या करना बंद करना चाहता हूँ, मैंने अपनी आंखें दबाकर बंद किए हुए कहा। कुछ भी। मैं चाहता हूँ तुम मुझे तंग करना बंद कर दो। मैं चाहता हूँ कि तुम दूर चले जाओ, मैंने गुस्से में कहा। मैंने चाहा कि वो भी पलट कर जवाब दे, दरवाज़ा तोड़ दे और मुझे जता दे। इसने चीज़ों को आसान और बेहतर बना दिया होता, लेकिन उसने ऐसा कुछ भी नहीं किया। और जब मैंने मिनट भर बाद दरवाज़ा खोला तो वो वहाँ नहीं था। मैं अपने बिस्तर पर गिर गया और अपना सर तकिए में छुपाकर रोने लगा। हसन इसके बाद मेरी ज़िंदगी के दायरे से दूर चला गया। मैंने ये सुनिश्चित किया कि हमारे रास्ते जितना कम हो सके आपस में टकराएं। मैंने अपने रोज़मर्रा के कामों का खुद से मंसूबा बनाया, क्योंकि जब वो पास में होता तो कमरे में ज़िंदगी रुक जाती, मेरी छाती जकड़ जाती और मैं भरपूर सांस नहीं ले पाता। मैं वहाँ अपने छोटे से हवा विहीन बुलबुले में हाफते हुए खड़ा रहता।
लेकिन जब वो नहीं रहता तब भी वो मौजूद होता। वो वहाँ बैत की कुर्सी पर हाथ से धुले हुए और इस्त्री किए हुए कपड़ों में होता। वो मेरे दरवाजे के बाहर रखी गर्म चप्पलों में होता। वो मेरे नाश्ता करने के लिए नीचे जाने के बाद मेरे कमरे में जल रहे स्टोव की लकड़ी में होता। जहाँ भी मैं जाता, मैं उसकी वफ़ादारी के निशान देखता। उसकी नामुराद अडिग वफ़ादारी सब जगह मौजूद रहती। उस बसंत के शुरू में स्कूल खुलने के कुछ दिन पहले बाबा और मैं बगीचे में ट्यूलिप के पौधे लगा रहे थे। अधिकतर बर्फ़ बह गई थी और उत्तर की पहाड़ियों पर हरी घास के धब्बे दिखने लगे थे। वो एक ठंडी और धुंधली सुबह थी और बाबा मेरी बगल में बैठे ज़मीन खोद रहे थे। मैंने उन्हें गांठें थमा रहा था जिसे वो रोप रहे थे। वो मुझे बता रहे थे कि लोग कहते हैं कि पतझड़ में ट्यूलिप लगाना बेहतर होता है और ये सच नहीं है। तभी मैंने उन्हें टोका और कहा, बाबा, आपने कभी नया नौकर रखने के बारे में सोचा है? उन्होंने ट्यूलिप की गांठ गिरा दी और खुरपी को धूल से ढक दिया। उन्होंने बागीचे के दस्ताने उतारे। मैंने उन्हें चौंका दिया था। जी, क्या कहा तुमने? वो मैं बस यूं ही जानना चाह रहा था, बस। मैं ऐसा क्यों करना चाहूँगा? बाबा ने रुखाई से कहा। मुझे अंदाज़ा है कि आप नहीं करेंगे, वो तो बस ऐसे ही एक सवाल था, मैंने कहा। मेरी आवाज़ फीकी पड़ती हुई भुनभुनाहट में बदल गई। मैं कह चुका था कि मुझे इसका अफसोस था। क्या तुम में और हसन के बीच कुछ हुआ है? मैं जानता हूँ तुम दोनों के बीच कुछ चल रहा है, लेकिन ये जो भी हो तुमको इसे हल करना है, मुझे नहीं। मैं इससे बाहर हूँ। मुझे माफ़ कर दीजिए बाबा। उन्होंने अपने दस्ताने फिर पहन लिए। मैं अली के साथ बड़ा हुआ हूँ, उन्होंने दांतों को बीचे हुए कहा। मेरे अब्बा उसे लाए थे। उन्होंने अली को अपने बेटे की तरह प्यार किया। चालीस सालों से अली मेरे परिवार के साथ है, चालीस साल, और तुम सोचते हो कि मैं उसे निकाल कर बाहर करने वाला हूँ? वो अब मेरी तरफ मुड़ गए। उनका चेहरा ट्यूलिप की तरह लाल था। मैंने तुम पर कभी हाथ नहीं उठाया आमिर, लेकिन अगर तुमने फिर कभी ये कहा। वो अपना सर हिलाते हुए दूसरी तरफ देखने लगे। तुमने मुझे शर्मिंदा किया है, और हसन हसन कहीं नहीं जा रहा है, समझे तुम? मैंने नीचे ताकते हुए मिट्टी पर ठंडी मुट्ठी पर ठंडी मिट्टी उठाई और उसे अपनी उंगलियों के बीच से गिराने लगा। मैंने कहा, तुम समझे कुछ? हाँ बाबा। हसन कहीं नहीं जा रहा है, बाबा तड़कते हुए बोले। मिट्टी को पहले से अधिक तेज़ तेज़ मारते हुए उन्होंने खुरपी से एक नया गड्ढा खोदा। वो यहीं हमारे साथ रह रहा है, जहाँ का वो है। ये उसका घर है और हम उसका परिवार। तुम मुझसे फिर कभी ये सवाल नहीं पूछना। नहीं पूछूंगा बाबा, माफ़ कर दीजिए। बाबा ने ट्यूलिप बाबा के ट्यूलिप उन्होंने चुपचाप लगाए।
अगले हफ्ते जब स्कूल खुले तो मैंने राहत महसूस की। नई कॉपियों और बनाई हुई पेंसिलें हाथ के लिए छात्र आंगन में घूम फिर रहे थे। वे धूल उड़ा रहे थे, आपस में गपशप कर रहे थे और क्लास के कैप्टन की सीटी बजने का इंतज़ार कर रहे थे। बाबा स्कूल के दरवाजे तक ले जाने वाली गंदी सड़क तक मुझे गाड़ी से छोड़ गए थे। स्कूल एक पुरानी दो मंजिला इमारत में था। इसकी खिड़कियां टूटी हुई थीं और धुंधली थीं। उसके गलियारों में गोल काले पत्थर बिछे थे। इसकी प्लास्टर उतर रही थी, जिसके बीच से इसकी असली फीके पीले रंग के धब्बे कहीं कहीं दिख रहे थे। अधिकतर लड़के पैदल स्कूल आए थे और बाबा की काली मास्टूंग उनमें से अनेकों की हसरत भरी निगाहों का केंद्र थी। जब बाबा ने मुझे वहाँ उतारा तो मुझे गर्व से चमक उठना चाहिए था। अगर मैं पहले वाला आमिर होता तो ऐसा करता, लेकिन मैंने बस थोड़ी शर्मिंदगी ही महसूस की, शर्मिंदगी और खालीपन। बाबा गुड बाय कहे बिना वापस चले गए। मैं हर बार की तरह पतंगों की लड़ाई में मिले घावों के आपस में तुलना के अनदेखी करते हुए कतार में जाकर खड़ा हो गया। घंटी बजी और हम दो दो के जोड़ों में एक कतार में अपनी तयशुदा क्लास की ओर बढ़े। मैं पिछली बेंचों पर जाकर बैठ गया। जब हमारे फारसी के टीचर ने हमें किताबें सौंपी तो मैंने उन्हें खूब सारे होमवर्क की दुआ की। स्कूल ने मुझे अपने कमरे में देर तक रहने का बहाना दे दिया और कुछ समय के लिए इसने मेरे मन में मेरे मन को सर्दियों में घटी घटनाओं पर से हटा दिया। वे घटनाएं जिन्हें मैंने होने दिया था, हसन के बारे में और उसके साथ जो कुछ हुआ था उसके बारे में सोचने के बजाय मैं कुछ हफ्तों तक खुद को ग्रेविटी, स्पीड, एटम और टिश्यूज़ में तथा ब्रिटेन और अफ़गानिस्तान के बीच जंग में डुबाए रखा। लेकिन मेरा मन हमेशा उस पतली गली की ओर लौट जाता था, ईंटों पर पड़ी हसन की मोटी सूती भूरी पैंट की ओर, बर्फ़ पर दाग छोड़ते हुए टपकते खून के गहरे लाल, करीब करीब काली बूंदों की ओर। शुरुआती गर्मियों की एक सुस्त धुंधली दोपहर को मैंने हसन से अपने साथ पहाड़ी पर चलने को कहा। मैंने उससे कहा कि मैंने उसे एक नई कहानी सुनाना चाहता हूँ जिसे मैंने लिखा है। वो आंगन में सूखने के लिए कपड़े डाल रहा था और जिस तरह उसने अपना काम जल्दी से ख़त्म किया उसमें मैंने उसकी उत्सुकता को भांप लिया। हम थोड़ी बातचीत करते हुए पहाड़ी पर चढ़े। उसने स्कूल के बारे में पूछा। उसने पूछा कि मैं क्या सीख रहा था और मैंने अपने टीचर्स के बारे में बताया, ख़ास तौर से मैथ्स के बदमाश टीचर के बारे में जो बातूनी लड़कों को सज़ा देने के लिए धातु के सरिये को उनकी उंगलियों के बीच फंसाते हुए उन्हें आपस में दबा देता था। हसन इस पर थोड़ा सिहरा। उसने उम्मीद जताई कि मुझे कभी इससे पाला नहीं पड़े। मैंने उससे कहा कि मैं अभी तक खुशकिस्मत रहा हूँ, हालांकि मैं जानता था कि इसमें किस्मत का कुछ लेना देना नहीं है। मैं अपने हिस्से की बातचीत क्लास में ही करता था, लेकिन मेरे अब्बा अमीर थे और हर कोई उन्हें जानता था, इसलिए मैं उस सरिये वाले इलाज से बचा हुआ था।
हम अनार के पेड़ की छाँव में कब्रिस्तान की नीची दीवार के सहारे टिक कर बैठे थे। एक या दो महीनों में झुलसी हुई पीली घास की फसल पहाड़ी को ढक लेती, लेकिन उस साल बसंत की बौछारें और समय के मुकाबले देर तक पड़ती रहीं और शुरुआती गर्मियों तक बनी रहीं, इसलिए घास अब तक हरी थी। वहाँ जंगली फूलों की झाड़ियों की भरमार थी। हमारे नीचे वज़ीर अकबर खान की सफ़ेद दीवारों वाले सपाट छतों वाले घर धूप में जगमगा रहे थे। उनके आंगन में धुले हुए कपड़े तार पर टंगे हुए थे। हवा के झोंके से वो मधुमक्खियों की तरह उड़ने लगे थे। हमने पेड़ से एक दर्जन अनार चुने। मैंने कहानी निकाली जो मैं अपने साथ ले आया था। मैंने पहला पन्ना खोला और उसे नीचे रख दिया। मैं खड़ा हुआ और एक खूब पका हुआ अनार उठा लिया जो ज़मीन पर चू गया था। अगर मैं इसे तुम पर दे के मारूं तो तुम क्या करोगे? फल को ऊपर नीचे उछालते हुए मैंने पूछा। हसन की मुस्कान मुरझा गई। वो मुझे जितना याद था उससे बड़ा दिखा। नहीं, बड़ा नहीं, सयाना। क्या ये मुमकिन था? धूप से तपे उसके चेहरे पर लकीरें खिंची हुई थीं। उसकी आंखें और मुंह के चारों ओर सलवटें थीं। शायद मैंने भी एक छुरी ले ली होती और ख़ुद भी वैसी लकीरें खींच ली होती। क्या करोगे तुम? मैंने दोहराया। उसके चेहरे का रंग उतर गया। उसके करीब ही उस कहानी के नत्थी किए गए पन्ने पड़े हवा में फड़फड़ा रहे थे, जिसे मैंने उसे पढ़कर सुनाने का वादा किया था, और मैंने उसे अनार दे मारा। वो उसकी छाती में लगा। वो फट गया। उसमें से लाल रंग की एक फुहार निकली। हसन की चीख में हैरानी और दर्द दोनों भरे थे। मुझे मारो, मैंने गुस्से में कहा। हसन ने अपनी छाती के धब्बों को और फिर मुझे देखा। उठो, मारो मुझे, मैंने कहा। हसन उठा, लेकिन वो बस वहाँ खड़ा रहा। वो उस हक्के बक्के आदमी की तरह दिख रहा था जिसे एक उठती हुई लहर ने समुद्र में खींच लिया हो, जो बस एक पल पहले किनारे पर अच्छी भली सैर का मज़ा ले रहा था। मैंने उसे एक और अनार मारा, इस बार कंधे पर। उसकी छींटें चेहरे पर फैल गईं। मारो मुझे, मैं उसे झगड़ने लगा। मारो मुझे नकारा लड़के। मैंने चाहा कि वो मुझे मारता। मैंने चाहा कि वो मुझे सज़ा देता जिसके लिए मैं तरस रहा था, ताकि मैं आखिरकार रात को शायद सो सकूं। लेकिन मैं बार बार हसन को मारता रहा और उसने कुछ नहीं किया। तुम कायर हो, कुछ नहीं, सिर्फ एक नकारा कायर, मैंने कहा। मुझे नहीं पता कितनी बार मैंने उसे मारा। मुझे बस इतना पता है कि जब मैं आखिरकार थक कर हाफते हुए रुका तो हसन लाल रंग के लीथड़ में चुका था, मानो उस पर किसी फायरिंग दस्ते ने गोलियां बरसाई हों। मैं अपने घुटनों पर गिर गया, थका हुआ, क्लांत, हताश। तब हसन ने एक अनार उठाया। वो मेरी तरफ बढ़ा। उसने उसे तोड़ा और अपने ललाट पर रगड़ लिया। लो, फटी हुई आवाज़ में उसने कहा। लाल रंग उसके चेहरे से खून की तरह रिस रहा था। अब तुम्हें इत्मीनान है? क्या तुम्हें बेहतर लग रहा है? वो घूम गया और पहाड़ी से उतरने लगा।
मैंने आंसुओं को बेरोक टोक बहने दिया। मैं अपने घुटनों पर आगे पीछे हिला। मैं तुम्हारे साथ क्या करने जा रहा हूँ हसन? मैं क्या करने जा रहा हूँ तुम्हारे साथ? लेकिन समय के साथ आंसू सूख गए और मैं पहाड़ी से घिसटते हुए उतर गया। मैं उस सवाल का जवाब जानता था। मैं उन्नीस सौ छिहत्तर की उन गर्मियों में तेरह साल का हो गया था। वो अफ़गानिस्तान के अमन और गुमनामी के आखिरी साल से पहले वाला साल था। मेरे और बाबा के बीच चीज़ें फिर से बेजान हो गई थीं। मुझे लगता है कि इसकी शुरुआत उस दिन से हुई थी जब ट्यूलिप रोपते हुए मैंने नए नौकर के बारे में कहा था। मैं ऐसा कहने के लिए पछताया, मैं सचमुच पछताया। लेकिन मैं सोचता हूँ कि अगर मैंने ऐसा नहीं किया होता तब भी हमारा वो छोटा सा खुशियों भरा मध्यांतर ख़त्म तो होना ही था। हो सकता है इतनी जल्दी नहीं होता, लेकिन ये हुआ होता। गर्मियों के ख़त्म होते होते खाने के दौरान की बातचीत की जगह प्लेट पर चम्मच कांटों के रगड़ने की आवाज़ ने ले ली थी और बाबा ने खाने के बाद अपने स्टडी रूम में फिर से बैठना शुरू कर दिया था और दरवाज़ा बंद करना भी। मैं मन बहलाने के लिए हाफिज़ और खयाम की ओर लौट चुका था। मैंने अपने नाखून कतरने शुरू कर दिए थे और मैं फिर से कहानियाँ लिखने लगा था। मैं अपनी कहानी अपने बिस्तर के नीचे एक रैक में रखता था। उन्हें मैं वक्त ज़रूरत के लिए रखता था। हालांकि मुझे शक था कि बाबा फिर कभी उन्हें पढ़कर सुनाने को कहेंगे। दावतें देने का बाबा का नियम ये था कि सारी दुनिया को दावत दो, वरना वो दावत दावत नहीं। मुझे अपने जन्मदिन की दावत से एक हफ्ता पहले उन लोगों की लिस्ट पर नज़र फिराना याद है जिन्हें दावत में बुलाया गया था। मैं उन चार सौ लोगों में से कम से कम तीन चौथाई काकाओं और खालाओं को नहीं पहचान पाया जो मेरे तेरह साल जी लेने पर मेरे लिए तोहफे लाने वाले थे और मुझे बधाइयाँ देने वाले थे। ये मेरा जन्मदिन था, लेकिन मैं जानता था कि शो का असली स्टार कौन होगा। कई दिनों तक घर बाबा के भाड़े के मददगारों से भरा रहा। एक सलाहुद्दीन कसाई था जिसने रस्सी में बंधा एक बछड़ा और दो भेड़ें दिखाई। उसने उन तीनों में से किसी के लिए भी पैसे लेने से इनकार कर दिया। उसने जानवरों को खुद आंगन में पोपलार के पेड़ के नीचे जबा किया। खून पेड़ के लिए अच्छा होता है, मुझे उसका कहना याद है। पोपलार के पास की घास खून सूख रही थी। एक आदमी जिसे मैं नहीं जानता था बिजली के छोटे छोटे बल्ब और एक्सटेंशन तारों के मीटर के साथ देवदार के पेड़ों पर चढ़ा हुआ था। दूसरे कुछ दर्जन भर टेबल्स को आंगन में सजाया रहे थे। वे हर एक पर एक टेबल क्लॉथ बिछा रहे थे। बड़ी दावत से पहली वाली रात बाबा के दोस्त दिल मोहम्मद अपने मसालों के थैले के साथ घर आए। साढ़े नौ में उनकी कबाब की दुकान थी। कसाई की तरह दिल मोहम्मद या दिल्लो ने, बाबा उसे यही कहते थे, भी अपने काम के लिए पैसे नहीं लिए। उसने कहा कि बाबा ने उसके परिवार के लिए पहले ही काफ़ी कुछ किया है। जब दिल्लो गोश्त को मसालों में डुबो कर रख रहा था, रहीम खान ने मुझे फुसफुसाते हुए बताया कि बाबा ने उसे रेस्टोरेंट खोलने के लिए रकम उधार दी थी।
बाबा वो रकम लेने से तब तक मना करते रहे जब तक कि दिल्लो एक दिन हमारी राहदरी में अपनी बेंच के साथ नहीं आया और उसने जिद नहीं ठान ली कि वो तब तक नहीं लौटेगा जब तक कि बाबा अपनी रकम नहीं ले लेंगे। मेरा अंदाज़ा है कि कई तरह से या कम से कम जिस तरह दावतों के बारे में राय बनाई जाती है, मेरे जन्मदिन का जमावड़ा शानदार कामयाबी थी। मैंने घर को उतना भरा हुआ कभी नहीं देखा था। मेहमान हाथ में ड्रिंक लिए हुए गलियारे में गपशप कर रहे थे। वो सीढ़ियों पर सिगरेट पी रहे थे, दरवाज़ों पर टिके हुए थे। वो वहीं बैठ जाते जहां उन्हें जगह मिलती, रसोई की मेज़ पर, कोठरी में, यहाँ तक कि सीढ़ियों तक पर। पिछवाड़े के आंगन में वो पेड़ों पर जल बुझ रही नीली, लाल और हरी रोशनी में घुल मिल गए थे। उनके चेहरे हर जगह लगी हुई केरोसिन की मशालों से रोशन थे। बाबा ने बालकनी में एक स्टेज बनवा रखा था जिससे बागीचा दिखता था। उसमें स्पीकर लगे थे। अहमद जाहिर अकॉर्डियन बजा रहे थे और नाच रहे लोगों के ऊपर एक मंच पर गा रहे थे। बाबा ने इसे तय किया था कि मुझे हर एक मेहमान को खुद मिलकर सलाम करना था ताकि कोई अगले दिन चर्चा ना करे कि उन्होंने अपने लड़के को बिना सलीके के पाला पोसा है। मैंने सैकड़ों गालों को चूमा, सारे अजनबियों के गले मिला, उनके तोहफों के लिए उन्हें शुक्रिया कहा। मेरा चेहरा ज़बरदस्ती की मुस्कान से दर्द करने लगा। मैं आंगन में बाबा के साथ बाल के पास खड़ा था कि किसी ने कहा, जन्मदिन मुबारक हो आमिर। ये आसिफ था। उसके साथ उसके माँ बाप थे। आसिफ के अब्बा महमूद नाटे और दुबले थे। उनकी चमड़ी गहरे रंग की थी और चेहरा पतला था। उसकी मम्मी तान्या एक छोटी और घबराई हुई औरत थी जो खूब मुस्कुरा रही थी और पलकें झपका रही थी। आसिफ अब उन दोनों के बीच खड़ा था। वो मखौल उड़ाती मुस्कान के साथ उन दोनों पर हावी लग रहा था। उसकी बाहें उन दोनों के कंधों पर टिकी थी। वो उन्हें हमारी तरफ ले आया, मानो वही उन्हें यहाँ लाया हो, मानो वो उन लोगों का जन्मदाता हो और वो उसके बच्चे हों। चक्कर की एक लहर मुझसे होकर गुजरी। बाबा ने आने के लिए उन्हें शुक्रिया कहा। मैंने तुम्हारा तोहफा खुद चुना है, आसिफ ने कहा। तान्या का चेहरा फड़का और उनकी सरसरी नज़र आसिफ से होकर मुझ पर फिरी। नाकाबिले यकीन रूप से वो मुस्कुराई और उनकी पलकें झपकाईं। मैं जानना चाह रहा था कि क्या बाबा ने इस पर गौर किया। अब भी फुटबॉल खेलते हो आसिफ जान? बाबा ने कहा। वो हमेशा मुझे आसिफ का दोस्त बनाना चाहते थे। आसिफ मुस्कुराया। वो बुरा था। कैसे वो इतनी सच्चाई से वो प्यारा बन जाता था। बेशक काका जान, राइट विंग में, जैसा कि मुझे याद है। हूँ असल में मैं इस साल सेंटर फॉरवर्ड में आ गया हूँ, आसिफ ने कहा, और इस तरह ज़्यादा स्कोर मिलते हैं। हम अगले हफ्ते मैक्रो रयान टीम से खेल रहे हैं। अच्छा मैच होना चाहिए, उनके पास कुछ अच्छे खिलाड़ी हैं। बाबा ने सर हिलाया। पता है, मैं भी सेंटर फॉरवर्ड से खेलता था जब मैं जवान था।
मैं शर्त लगाऊंगा, अगर आप चाहें तो अब भी खेल सकते हैं, आसिफ ने कहा। उसने आंख मारते हुए बाबा की तारीफ़ की। बाबा ने भी आंख मारी। देख रहा हूँ तुम्हारे अब्बा ने दुनिया भर में मशहूर अपने सलीके तुम्हें भी सिखाए हैं। उन्होंने आसिफ के अब्बा को कोहनी मारी। उन्होंने उस छोटे से आदमी को लगभग ज़मीन पर गिरा ही दिया। महमूद का ठाका उतना ही कायल करने वाला था जितना कातान्या की मुस्कान। और अचानक मैंने जाना कि शायद कुछ हद तक उनका बेटा उन्हें डराता था। मैंने झूठे मुस्कुराने की कोशिश की, लेकिन मैं बस अपने मुंह के किनारों को मामूली रूप से मोड़ ही सका। मेरे अब्बा का आसिफ के साथ जुड़ाव देखकर मेरे पेट में मरोड़ उठ रही थी। आसिफ ने अपनी नज़र मेरी ओर मोड़ी। वली और कमाल भी यहाँ है, वो तुम्हारा जन्मदिन किसी भी तरह नहीं छोड़ सकते, उसने कहा। सतह के ठीक नीचे हंसी छिपी हुई थी। मैं चुपचाप सिर हिलाया। हम कल मेरे घर पर थोड़ा वॉलीबॉल खेलने का सोच रहे हैं, आसिफ ने कहा। शायद तुम हमारे साथ आओगे और चाहो तो हसन को भी साथ ले आओ, इसमें तो बड़ा मज़ा आएगा। बाबा चमक उठे। क्या सोचते हो आमिर? सच में मुझे वॉलीबॉल पसंद नहीं, मैं बड़बड़ाया। मैंने बाबा की आंखों का बुझना देखा। उसके बाद एक तकलीफ दे खामोशी फैल गई। माफ़ करना आसिफ जान, बाबा ने कंधे झटकते हुए कहा। वो चिढ़े हुए थे और मेरे लिए माफ़ी मांग रहे थे। ना, कोई बात नहीं, आसिफ ने कहा, लेकिन तुम्हारे लिए खुली दावत है आमिर जान। बहरहाल मैंने सुना है तुम्हें पढ़ना पसंद है, इसलिए मैं तुम्हारे लिए एक किताब लाया हूँ, मेरी पसंदीदा किताबों में से एक। उसने जन्मदिन का लिपटा हुआ तोहफ़ा मेरी तरफ बढ़ाया। जन्मदिन मुबारक हो। उसने सूती कमीज़, नीले रंग की ढीली पैंट, लाल रेशमी टाई और चमकदार काले जूते पहन रखे थे। उससे कोलोन की खुशबू आ रही थी। उसके सुनहरे बाल सफाई से पीछे की तरह कंघी किए हुए थे। ऊपर से वो हर माँ बाप के सपनों का साकार रूप था, मजबूत और लंबा, अच्छे कपड़े पहने और सलीके वाला लड़का जो ज़हीन और आकर्षक है। बड़ों के साथ उसकी हाजिर जवाबी का तो जिक्र ही क्या। लेकिन मेरे सामने उसकी आंखें उसका पोल खोल देती थी। जब मैं उसकी आंखों में देखता तो उसका मुखौटा उतर जाता और उसने उन आंखों के भीतर जो पागलपन छुपा कर रखा हुआ था उसकी एक झलक दिख जाती थी। क्या तुम इसे नहीं ले रहे हो आमिर? बाबा ने कहा। हाँ। तुम्हारा तोहफा? आसिफ जान तुम्हें तोहफा दे रहे हैं, उन्होंने चिढ़कर कहा। ओह, मैंने कहा। मैंने आसिफ से डब्बा ले लिया और अपनी निगाह नीची कर ली। मेरा मन किया कि मैं इन लोगों से दूर अपने कमरे में अपनी किताबों के साथ होता। अच्छा, बाबा ने कहा। क्या? बाबा नीची आवाज़ में बोले। ऐसा वो तब करते थे जब मैं उन्हें लोगों के सामने शर्मिंदगी में डाल देता था। क्या तुम आफिफ आसिफ जान का शुक्रिया अदा नहीं करने जा रहे? वे दूसरों का बहुत लिहाज करते हैं। मैंने चाहा कि बाबा उसे ऐसा कहना बंद करें। क्यों वो अक्सर मुझे आमिर जान कहते हैं? शुक्रिया, मैंने कहा।
आसिफ की अम्मी ने मुझे इस तरह देखा मानो वो कुछ कहना चाहती हूँ, लेकिन उन्होंने कुछ नहीं कहा। और मुझे याद आया कि आसिफ के माँ बाप में से किसी ने भी अब तक एक शब्द नहीं कहा है। मैं खुद को और बाबा को और शर्मिंदगी में डालता इससे पहले मैं वहाँ से चला गया। लेकिन मेरा ये दूर जाना सबसे अधिक आसिफ और उसकी मुस्कान से दूर जाना था। आने के लिए शुक्रिया, मैंने कहा। मैंने मेहमानों की भीड़ के बीच से कसमसाते हुए अपनी राह बनाई और लोहे के दरवाजे से सरक आया। हमारे घर से दो घर नीचे एक बड़ा कूड़े से भरा ज़मीन का एक टुकड़ा था। मैंने बाबा को रहीम खान से बताते सुना था कि एक जज ने वो ज़मीन खरीदी थी अब एक वास्तुकार डिज़ाइन पर काम कर रहा था। फ़िलहाल वो टुकड़ा खुला पड़ा था और गंदगी, पत्थर और पतवार उसमें जमा थी। मैंने आसिफ के तोहफे में लिपटा कागज़ फाड़ा और चांद की रोशनी में किताब का नाम पढ़ा। वो हिटलर की जीवनी थी। मैंने उसे पतवार के जंगल में फेंक दिया। मैं पड़ोस की दीवार पर टिक गया, फिर सरकते हुए ज़मीन पर बैठ गया। मैंने अपने घुटने सीने से लगाए और कुछ पलों के लिए बस अंधेरे में बैठा रहा। मैं ऊपर तारों को देख रहा था और रात के ख़त्म होने का इंतज़ार कर रहा था। तुम्हें अपने मेहमानों का दिल नहीं रखना चाहिए था। एक जानी पहचानी सी आवाज़ आई। रहीम खान दीवार के किनारे किनारे मेरी तरफ आ रहे थे। इसके लिए उन्हें मेरी ज़रूरत नहीं है, बाबा वहाँ है, याद है? मैंने कहा। रहीम खान मेरे बगल में बैठे तो उनके ड्रिंक में बर्फ़ का टुकड़ा खंगा। मैं नहीं जानता कि आप पीते हैं। पता लगा कि मैं पीता हूँ, उन्होंने कहा। मजाक में उन्होंने मुझे कोनी मारी, लेकिन केवल सबसे अहम मौक़ों पर। मैं मुस्कुराया, शुक्रिया। उन्होंने अपना ड्रिंक मेरी ओर उठाया और एक चुस्की ली। उन्होंने एक सिगरेट चलाई। ये बिना फिल्टर के उन पाकिस्तानी सिगरेटों में से थी जिन्हें वे और बाबा हमेशा पीते थे। क्या कभी मैंने तुम्हें बताया कि एक बार करीब करीब मेरी शादी हो चुकी थी? हैं? सचमुच? मैं रहीम खान की शादी के ख्याल पर मुस्कुराया। मैं उन्हें हमेशा दूसरा बाबा समझता था, मेरे लेखन का संरक्षक, मेरा साथी, ऐसा आदमी जो अपने दौरों से लौटते हुए कभी मेरे लिए निशानी के रूप में कोई चीज़, एक सौगात लाना नहीं भूलता। लेकिन शौहर, एक बाप। उन्होंने सिर हिलाया। ये सच है, मैं अठारह साल का था। उसका नाम हुमैरा था। वो एक हज़ारा थी। हमारे पड़ोसी के नौकर की एक बेटी थी। परी की तरह खूबसूरत थी, हल्के भूरे बालों और भूरी आंखों वाली। उसकी ऐसी हंसी थी कि मैं अब भी कभी कभी इसे सुनता हूँ। उन्होंने अपना गिलास घुमाया। हमेशा आधी रात को जब सब लोग सोने चले जाते तो हम अपने अब्बा के सेब के बगीचे में खुफिया तरीके से मिलते थे। हम पेड़ों के नीचे चलते और मैं उसके हाथ पकड़े रहता। क्या मैं तुम्हें शर्मिंदा कर रहा हूँ आमिर जान? आ, थोड़ा, मैंने कहा।
मैं तुम्हारी जान नहीं लूँगा, उन्होंने एक और कश लेते हुए कहा। बहरहाल वो हमारी खामा ख्याली थी। हमारी एक शानदार खूबसूरत शादी हुई होती। हम काबुल और कंधार से रिश्तेदारों और दोस्तों को बुलाते। मैं टाइलें लगा आंगन और बड़ी खिड़कियों वाला एक बड़ा सा सफ़ेद घर बनवाता। हम बगीचे में फलदार पेड़ लगाते और हर किस्म के फूल लगाते। हमारे बच्चों के खेलने के लिए एक लॉन होता। जुमे को मस्जिद में नमाज के बाद हर एक आदमी साथ में हमारे घर खाना खाने आता और हम बागीचे में चेरी के पेड़ों के नीचे खाना खाते। हम कुएं का ताज़ा पानी पीते। इसके बाद मिश्री के साथ चाय पीते हुए हम अपने बच्चों को उनके रिश्तेदार के रिश्तों के भाइयों के साथ खेलते हुए देखते। उन्होंने अपनी स्कॉच से बड़ी घूंट भरी, फिर खांसे। तुम्हें मेरे अब्बा का चेहरा देखना चाहिए था जब मैंने उन्हें ये बात बताई। मेरी अम्मी तो असल में बेहोश हो गई। मेरी बहनों ने उनके चेहरे पर पानी के छींटे मारे। उन्होंने उन्हें पंखा झला और मेरी तरफ ऐसे देखा मानो मैंने उनका गला काट लिया हो। अब्बा के रोकते रोकते मेरा भाई अपने शिकार की राइफल लाने चला गया। <laughs> रहीम खान एक बहुत ही कड़वी हंसी हंसे। हुमैरा और मैं दुनिया के खिलाफ थे और तुम्हें ये बताऊंगा आमिर जान, आखिर में दुनिया हमेशा जीतती है, चीज़ें ऐसी ही होती हैं। तो तो फिर क्या हुआ था? उस दिन मेरे अब्बा ने हुमैरा उसके परिवार को एक लॉरी में बिठाकर उसे हज़ारा जात भेज दिया और मैंने उसे दोबारा नहीं देखा। ओह, मुझे अफसोस है, मैंने कहा। हालांकि शायद ये बेहतरी के लिए ही हुआ होगा, रहीम खान ने कंधे झटकते हुए कहा। वो मेरे साथ परेशानी ही उठाती। मेरा परिवार उसे कभी बराबरी के तौर पर नहीं अपनाता। तुम किसी को एक दिन अपने जूते पॉलिश करने का हुक्म देकर अगली बार उसे बहन नहीं बुला सकते। उन्होंने मेरी ओर देखा। तुम जानते हो, तुम मुझे कभी भी जो कुछ भी बताना चाहो बता सकते हो आमिर जान, कभी भी और कुछ भी। हाँ मैं जानता हूँ, मैंने अनिश्चितता से कहा। वो मेरी तरफ लंबे समय से देख रहे थे, मानो वो इंतज़ार कर रहे हों। उनकी काली गहरी आंखें हमारे बीच के एक अनबोले राज की ओर इशारा कर रही थी। एक पल के लिए तो मैं करीब करीब उन्हें बता ही देता, करीब करीब हर चीज़ बता देता, लेकिन तब वो मेरे बारे में क्या सोचते? वो मुझसे नफरत करते और ये ठीक भी था। यहाँ उन्होंने मुझे कुछ पकड़ाया। मैं तो लगभग भूल ही गया था। जन्मदिन मुबारक हो। ये भूरे चमड़े की जिल्द वाली एक नोटबुक थी। मैंने किनारों पर सुनहरे रंग की सिलाइयों पर उंगली फिराई और मैंने चमड़े को सूंघा। तुम्हारी कहानियों के लिए, उन्होंने कहा। मैं उन्हें शुक्रिया कहने जा रहा था कि कुछ फटा और आग की लपटों ने आसमान को चमका दिया। आतिशबाजी!
हम भागते हुए घर लौटे और सारे मेहमानों को आंगन में खड़ा पाया। वो सब आसमान की तरफ देख रहे थे, बच्चे हो हल्ला कर रहे थे और हर एक पटाखे और आवाज़ पर चीख रहे थे। लोग हौसला बढ़ा रहे थे। जब जब चिंगारियाँ सरसराती और आँख का धमाका होता तो वो तारीफ में चिल्ला उठते। कुछ एक पलों में पिछवाड़े का आंगन एकदम लाल, हरी और पीली चमक से रोशन हो उठता। रोशनी के उन छोटे छोटे पलों के बीच एक बार मैंने जो देखा उसे मैं कभी नहीं भूल पाऊंगा। हसन चांदी की तश्तरी में आसिफ और वली को ड्रिंक परोस रहा था। रोशनी बुझ गई। एक फुफकारती और चटकती हुई आवाज़ आई और फिर एक नारंगी रंग की एक और चमक उठी। आसिफ हसन के सीने पर मुक्का मारते हुए मुस्कुरा रहा था और इसके बाद किस्मत से अंधेरा हो गया। अगले दिन अपने कमरे के बीच में बैठे हुए मैंने तोहफों के डब्बे एक एक करके खोले। मैं नहीं जानता था कि मैं परेशान क्यों था, क्योंकि मैं उन पर बिना किसी खुशी के बस एक नज़र डाल लेता और उनको कमरे के कोने में फेंक देता। वहाँ ढेर भर रहा था। एक पोलराइड कैमरा, एक ट्रांजिस्टर रेडियो, एक इलेक्ट्रिक ट्रेन सेट और नकदी से भरे अनेक बंद किए हुए लिफाफे। मुझे पता था मैं कभी रकम खर्च नहीं करूँगा और न रेडियो सुनूंगा और बिजली से चलने वाली ट्रेन मेरे कमरे में कभी अपनी पटरियों पर नहीं चल पाएगी। मैं उनमें से एक को भी नहीं चाहता था। वो सब खून में सना हुआ पैसा था। बाबा कभी मेरे लिए ऐसी दावत नहीं करते अगर मैंने मुकाबला नहीं जीता होता। बाबा ने मुझे दो तोहफे दिए। एक तो पक्के तौर पर मोहल्ले के हर एक बच्चे में जलन से भर देने वाला था। ये सारी साइकिलों का राजा एक नई स्विंग स्टिंग रेक थी। काबुल में कुछ गिने चुने बच्चों के पास ही ऐसी साइकिल थी और मैं अब उनमें से एक था। ये काले रबड़ के ग्रिप वाले ऊंचे उठे हुए हैंडल्स वाली साइकिल थी और जिसमें उनकी मशहूर बनाना सीट थी। इसके पहियों के तार सुनहरे रंग के थे और इसकी फ्रेम लाल रंग की थी, मीठे लाल सेब की तरह या खून के रंग की। हर एक लड़का फ़ौरन इसे पाकर उछल कर बैठ जाता, पूरे ब्लॉक के चक्कर लगाता। कुछ महीने पहले मैंने भी यही किया होता। तुम्हें पसंद आई? बाबा ने मेरे कमरे के दरवाजे पर झुकते हुए कहा। मैं उन्हें देखकर शर्मिंदा होते हुए मुस्कुराया और जल्दी से शुक्रिया कहा। मेरा मन किया कि काश मैं थोड़ा और कुछ कर पाता। हम थोड़ी सवारी के लिए जा सकते हैं, बाबा ने कहा। एक दावत, लेकिन केवल आधे दिल से। शायद बाद में मैं थोड़ा थका हुआ हूँ, मैंने कहा। हाँ हाँ ज़रूर, बाबा ने कहा। बाबा? हाँ, आतिशबाजी के लिए शुक्रिया। एक शुक्रिया, लेकिन केवल आधे मन से, मैंने कहा।
थोड़ा आराम कर लो, बाबा ने अपने कमरे की ओर जाते हुए कहा। बाबा ने मुझे जो दूसरा तोहफ़ा दिया था वो एक कलाई घड़ी थी। उन्होंने मेरे इसके खोलने का इंतज़ार नहीं किया। वो नीले रंग की थी और इसकी सुइयाँ बिजली के आकार की सुनहरे रंग की थी। मैंने इसे पहनकर देखा तक नहीं। मैंने इसे कोने में खिलौनों पर फेंक दिया। जो अकेला तोहफ़ा मैंने उस ढेर पर नहीं फेंका था वो थी रहीम खान की चमड़े से मड़ी हुई नोटबुक। वह अकेली चीज़ थी जो मुझे खून लगे पैसे की नहीं लगी थी। मैं अपने बिस्तर के किनारे बैठा। मैंने हाथों में लेकर नोटबुक खोली। मैंने वो सब सोचा जो रहीम खान ने हुमैरा के बारे में कहा था। कैसे उनके अब्बा ने आखिर में बेहतरी के लिए उसे नकार दिया था। वो परेशान हुई होती, जिस तरह काका हुमायूं का प्रोजेक्टर एक ही तस्वीर पर फंस जाता। मेरे मन में एक ही तस्वीर बार बार उभरती रही। हसन सर नीचे किए आसिफ और वली को ड्रिंक पेश कर रहा है। हो सकता है कि ये भी अच्छा ही हुआ हो, उसका दुख कम हो गया हो, मेरा भी। ये साफ हो गया था कि किसी भी तरह में से हम में से एक को जाना था। बाद में उस दोपहर को मैंने पहली और आखिरी बार चलाने के लिए स्विन उठाई और मैंने अपनी ब्लॉक में उससे दो एक बार चलाया और लौट गया। मैं पिछवाड़े तक घूम आया, जहां हसन और अली पिछली रात की दावत की गंदगी साफ कर रहे थे। कागज़ के प्याले, मुड़े तोड़े नैपकिन और सोडा की खाली बोतलें आंगन में बिखरी हुई थी। अली कुर्सियां मोड़ रहा था, उन्हें दीवार से लगा कर रख रहा था। उसने मुझे देखा और हाथ हिलाया। सलाम अली, मैंने भी हाथ हिलाते हुए कहा। उसने एक उंगली उठाई और इंतज़ार करने को कहा। वो अपनी रहने की कोठरियों की ओर गया। एक पल के बाद वो अपने हाथ में कुछ लिए हुए निकला। कल रात हसन और मुझे इसे आपको देने का मौका ही नहीं मिला, उसने एक डब्बा मुझे देते हुए कहा। ये वैसे तो एक हकीर तोहफ़ा है और आपके लायक भी नहीं है आमिर आगा, लेकिन उम्मीद करते हैं तब भी आपको अच्छा लगेगा। जन्मदिन मुबारक। मेरे दिल में एक हौल सा उठा। शुक्रिया अली, मैंने कहा। मैंने चाहा था कि उन्होंने मेरे लिए कुछ नहीं खरीदा होता। मैंने डब्बा खोला। उसमें एक नया शाहनामा था, बिल्कुल नए तरह का। ठोस जिल्द वाली उस किताब में पदों के नीचे चमकीले रंगीन चित्र बने थे। वहाँ फरंगीज़ अपनी अभी पैदा हुए बेटे कई खुसरो को देख रही थी। उसमें अफरासियाब तलवार खींचे हुए घोड़े पर सवार फौज की रहनुमाई कर रहा था और बेशक रुस्तम अपने लड़ाके बेटे सोहराब को जान लेने वाले जख्म दे रहा था। ये खूबसूरत है, मैंने कहा। हसन ने कहा कि तुम्हारी किताब पुरानी थी और फट गई थी और उसके कुछ पन्ने भी खो गए थे। अली ने कहा, इस किताब में सारी तस्वीरें कलम और स्याही के जरिए हाथ से बनाई हुई है। उसने उस किताब पर नज़र डाले हुए थोड़ी नाज से ये बात कही, जिसे ना तो वो और ना ही उसका बेटा पढ़ सकते थे। ये तो बहुत प्यारी है, मैंने कहा, और वो थी भी, और मुझे शक था कि वो सस्ती भी नहीं थी। मैंने अली से कहना चाहा कि किताब नहीं बल्कि मैं ही इसके लायक नहीं हूँ।
मैं उछलकर साइकिल पर बैठ गया। हसन को मेरी तरफ से शुक्रिया कहना, मैंने कहा। आखिरकार मैंने उस किताब को भी अपने कमरे के कोने में तोहफों के ढेर पर फेंक दिया, लेकिन मेरी आंखें उसकी ओर लौटती रहीं, इसलिए मैंने उसे सबसे नीचे दबा दिया। उस रात सोने जाने से पहले मैंने बाबा से पूछा कि क्या उन्होंने मेरी नई घड़ी कहीं देखी है। अगली सुबह मैंने अपने कमरे में अली द्वारा रसोई में नाश्ते की टेबल साफ़ करने तक इंतज़ार किया। मैंने उसके खाना बना लेने और मेज़ साफ़ करने तक की राह देखी। मैंने अपने सोने के कमरे की खिड़की से देखा और अली और हसन को राशन खरीदने के लिए खाली ठेला ठेलते हुए बाज़ार जाने का इंतज़ार किया। इसके बाद मैंने अपने तोहफे के ढेर में से दो एक नकदी भरे लिफाफे और अपनी घड़ी उठाई और पंजों के बल बाहर आया। मैं बाबा की स्टडी के बाहर रुका और भीतर की आहट सुनी। वो पूरी सुबह फ़ोन पर बात करते हुए वहीं बने हुए थे। वो अभी किसी से अगले हफ्ते आने वाले गलीचों के माल के बारे में बात कर रहे थे। मैं नीचे उतरा, आंगन को पार किया और अली और हसन के रहने की कोठरियों में दाखिल हुआ। मैंने हसन की चटाई उठाई और अपनी नई घड़ी और कुछ अफ़गानी नोट उसके नीचे रख दिए। मैंने और तीस मिनटों तक इंतज़ार किया। इसके बाद मैंने बाबा का दरवाज़ा खटखटाया और शर्मनाक झूठों से भरी एक लंबी लाइन में उन्हें बताया कि मुझे क्या लगता है कि क्या हुआ होगा।